Hello everyone, I welcome to my YouTube channel Study Edushino. प्रागैतिहासिक चित्रकला की सीरीज चल रही थी जिसमें हम लोग 20 क्वेश्चंस देख चुके थे, ठीक है। तो आज आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, इनके detail videos अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर लीजिएगा, आपको सारे detail videos इस टॉपिक से रिलेटेड मिल जाएंगे। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, हरनी हरण जो गुफा है वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है हमारे कर्नाटक, बिहार, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो हरनी हरण जो गुफा है वो उत्तर प्रदेश में आती है, ठीक है। तो हरनी हरण जो गुफा है वो मिर्जापुर क्षेत्र में आती है और मिर्जापुर क्षेत्र किस में आता है? उत्तर प्रदेश में आता है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए स्टेट के, तो हमको स्टेट लगाना है यूपी, ठीक है। तो कर्नाटक, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हरनी हरण गुफा पड़ेगी? तो उत्तर प्रदेश में पड़ेगी, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में कहाँ पड़ेगी? ये मिर्जापुर क्षेत्र में आती है। और आपको ध्यान रखना, जो हरनी हरण जो गुफा की खोज किसने की थी? कार्लाइव ने की थी। हरनी हरण गुफा की खोज कार्लाइव ने की थी अठारह सौ तिरासी में। तो अठारह सौ तिरासी में हरनी हरण गुफा की खोज कार्लाइव ने की थी, आपको ये भी चीज़ ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, विढम की खोज की थी। तो विढम की खोज किसने की थी आपको बताना है। विढम की खोज किसने की थी? ऑप्शन है हमारे असित कुमार, कनिंघम, ठीक है, डॉक्टर जगदीश गुप्त या, या, या रामचंद्र शुक्ल। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट होगा। तो विढम की खोज की थी डॉक्टर जगदीश गुप्त ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, लिखुनिया किस नदी के किनारे स्थित है? तो लिखुनिया किस नदी के किनारे स्थित है ये भी आपको बताना है। एक मिनट, यहाँ पर आप ये भी ध्यान रखिएगा, जो विढम है ये कहाँ पर आता है? ये भी मिर्जापुर में ही पड़ता है, ठीक है। तो विढम जो है मिर्जापुर में ही पड़ता है और जिसको मैंने बताया भी था पिकनिक स्पॉट के नाम से फेमस है, यानी कि पिकनिक स्थल के नाम से विढम जो है फेमस है और ये मिर्जापुर क्षेत्र में आता है। और मिर्जापुर कहाँ आएगा? उत्तर प्रदेश में आएगा। तो ये क्वेश्चन भी आपका क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, लिखुनिया किस नदी के किनारे स्थित है? तो लिखुनिया आपको बताना है किस नदी के किनारे स्थित है। तो नर्मदा हो जाएगा, गरई नदी हो जाएगा, कृष्णा नदी हो जाएगा या जो है गंडक नदी हो जाएगा। तो लिखुनिया भी जो है आपका किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये भी लिखुनिया भी क्षेत्र जो कहाँ पड़ता है? यूपी में पड़ता है, मिर्जापुर में पड़ता है, ठीक है। तो लिखुनिया हो गया, विढम हो गया, हरनी हरण हो गए, तो ये मिर्जापुर के क्षेत्र हो गए। तो अब बात क्वेश्चन क्या है हमारा कि किस नदी के किनारे स्थित है, तो नदी आपको बताना है। तो कौन सी नदी हो जाएगी? ऑप्शन क्या है, नर्मदा है, गरई नदी है या कृष्णा नदी है, गंडक नदी है। तो ये गरई नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो लिखुनिया किस नदी के किनारे स्थित है? ये गरई नदी के किनारे स्थित है और मिर्जापुर में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचमढ़ी गुफा के चित्र प्रकाश में आए। तो आपको यहाँ पर बताना है पंचमढ़ी की गुफा के जो चित्र हैं उसको प्रकाश में लाने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो डी एच गार्डन को, डी एच गार्डन को जो है पंचमढ़ी के गुफा के जो चित्र हैं उनको प्रकाश में लाने का श्रेय मिला है। और इन्होंने कब खोज की थी? उन्नीस में। तो 1936 में पंचमढ़ी गुफा के जो चित्र हैं डी एच गार्डन ने इसकी खोज की थी और इन्हीं को प्रकाश में लाने का श्रेय प्राप्त है। अगर हम बात करें 1932 में तो 1932 में जी आर हंटर ने खोज की थी। तो 1932 में जो है जी आर हंटर ने की थी और 1936 में डी एच गार्डन ने की थी। और हम बात कर लेते हैं जो पंचमढ़ी की गुफा है ये पड़ती कहाँ है, ये मध्य प्रदेश में पड़ती है। तो पंचमढ़ी की, की गुफा जो है मध्य प्रदेश में पड़ती है, ठीक है। और पंचमढ़ी की गुफा जो ये है कहाँ मध्य प्रदेश में, तो ये भोपाल से 70 किलोमीटर दूरी पे पड़ती है। तो भोपाल से 70 किलोमीटर की दूरी पे पड़ती है और किस पहाड़ी में पड़ती है, तो महादेव पहाड़ियों में पड़ती है, ठीक है। तो पंचमढ़ी की गुफा महादेव पहाड़ी में स्थित है, भोपाल के, भोपाल से 70 किलोमीटर दूरी पर। और भोपाल कहाँ पड़ता है, मध्य प्रदेश में पड़ता है। तो आपके ये क्वेश्चन क्लियर हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है भीम बेटिका का अर्थ क्या है। तो भीम बेटिका का अर्थ आपको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन है भीम के बैठने का स्थान, पांच पांडव, महावीर का स्थान या कोई नहीं। तो भीम बैठिका का अर्थ होता है, यानी कि भीम बेटिका का अर्थ होता है भीम के बैठने का स्थान, ठीक है। और इसके अलावा हम लोग चीजें जान लेते हैं। भीम बेटिका की जो खोज की थी वो किसने की थी, वाकणकर ने की थी। तो भीमबेटका की खोज किसने की थी, वाकणकर ने की थी। और यहाँ पर लगभग 600 गुफाएं हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लगभग कितनी गुफाएं हैं, 600 गुफाएं हैं, जिसमें 275 गुफाओं में चित्र प्राप्त हैं। तो यहाँ पर गुफाओं की संख्या कितनी है, लगभग 600 मानी गई है और 275 गुफाओं में चित्र प्राप्त हैं। और यहाँ पर चित्र, चित्र जो बने हैं वो दो स्तर के चित्र बने हैं, मैंने आपको बताया था यहाँ पर दो स्तर के चित्र बने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भीमबेटका से आपको ये क्वेश्चन याद रखने हैं कि भीमबेटका का अर्थ होता है भीम के बैठने का स्थान, ठीक है। 600 लगभग गुफाएं प्राप्त हैं, 275 गुफाओं में चित्र प्राप्त हैं और दो स्तर के चित्र बने हैं। और अगर हम बात करें यहाँ पर चित्र कौन कौन से प्राप्त हैं, तो हिरन का भी चित्र है, बारहसिंगे का चित्र है, भैंसे का चित्र है, रीछ का चित्र है, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत से चित्र भीमबेटका से प्राप्त है और सबसे ज्यादा चित्रों की जो संख्या प्राप्त है वो भीमबेटका से ही प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है भीमबेटका में चित्रित गुफाएं हैं। तो अभी मैंने बताया कि 275 गुफाएं हैं भीमबेटका में, तो 275 गुफाएं जो हैं वो चित्रित गुफाएं हैं। तो भीमबेटका में चित्रित गुफाएं कितनी हैं, 270, 275, 280 या चौरासी हजार। तो इस तरीके से यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राइट है, ठीक है। तो इस तरीके से option number B is a right answer. Next question है भीमबेटका में कुल गुफाओं की संख्या कितनी है। तो भीमबेटका में गुफाओं की संख्या कितनी है, तो 600 है, ठीक है। तो भीमबेटका में गुफाओं की संख्या कितनी है, 600 मानी गई है। आखेट कृषक गवाले चित्रित हैं अल्तामीरा गुफा में, ठीक है। तो एक मिनट रुक जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है आखेट कृषक गवाले चित्रित हैं। तो आपको बताना है आखेट और कृषक और गवाले इन गुफाओं में कहाँ पर चित्रित हैं, ठीक है, तो अल्तामीरा में, कोगुल में, फोंट दी गौम में या भीमबेटका में? तो भीमबेटका में आखेट कृषक और गवाले का चित्रण मिलता है। ठीक है, तो आखेट कृषक गवाले कहाँ पर चित्रित है? तो भीमबेटका में चित्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, प्रागैतिहासिक कलाकारों को कहा जाता था। तो इससे पहले वाला जो वीडियो था मैंने आपको बताया था, जो प्रागैतिहासिक कालीन जो कलाकार होते थे तो उनको क्या कहा जाता था? तो उनको ओझा कहा जाता था। तो ऑप्शन यहाँ पर आर्टिस्ट है, चितेरा है, दरोगा है या ओझा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो डी है राइट आंसर है। So option number D is a right answer. Next question हमारा क्या है, ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, पूर्व पाषाण काल के मानव का जीवन कैसा था। तो एक मिनट रुकिए। हाँ, पूर्व पाषाण काल के मानव का जो जीवन था वो कैसा था? शिकारी था, सभ्य था, आदर्शवादी था या यथार्थवादी था? तो जो पूर्व का पूर्व पाषाण काल के जो मानव थे वो अपना जो जीवन यापन किसके आधार पर करते थे? शिकारी, शिकार के आधार पर करते थे। यानी कि जो पूर्व पाषाण काल के जो मानव थे वो शिकार पर डिपेंड थे। और अगर हम बात करें उत्तर पाषाण काल यानी कि नव पाषाण काल, तो वो कृषि करने लगे थे। तो पूर्व पाषाण काल के जो मानव था वो शिकार पर डिपेंड था और नव पाषाण काल का मानव शिकार जो है कृषि करने लगा था। तो इस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, पूर्व पाषाण काल के मानव का जो जीवन कैसा था वो तो शिकारी जीवन था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पूर्व पाषाण काल के मानव का प्रधान केंद्र था। तो आपको बताना पूर्व पाषाण काल के मानव का प्रधान केंद्र था तो कश्मीर था, बेल्लारी था, उड़ीसा था या खजुराहो था। तो पूर्व पाषाण काल के मानव का जो प्रधान केंद्र था वो बेल्लारी था। ठीक है, तो पूर्व पाषाण काल के मानव का केंद्र कौन सा था? तो बेल्लारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रागैतिहासिक काल का समय है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, प्रागैतिहासिक काल का समय है चालीस हजार ईसा पूर्व है, पाँच हजार ईसा पूर्व है, तीस हजार ईसा पूर्व से लेकर के तीन हजार ईसा पूर्व है या पंद्रह सौ ईसा पूर्व है। तो इस तरीके से इसका आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में, क्योंकि इसका आंसर मैं बहुत बार बता चुकी हूँ और ये ऑप्शन गलत भी हो सकते हैं। ठीक है, ज़रूरी नहीं कि आपको इन्हीं ऑप्शंस को देख करके आपको आंसर देना है, तो आपको अपना आंसर देना है कि प्रागैतिहासिक काल का समय कब से कब तक माना जाता है। ठीक है, तो इन ऑप्शंस पे आप ना जाइएगा, मैं फिर से कह रही हूँ कि ये ऑप्शंस गलत भी हो सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, गढ़ा हुआ जो गोल यंत्र है किस नदी के किनारे प्राप्त है? तो फिर से सुनिए, गढ़ा हुआ जो गोल यंत्र है वो किस नदी के किनारे प्राप्त है? सोन नदी घाटी, नील नदी घाटी या गंगा की घाटी या नर्मदा नदी घाटी। तो जो गढ़ा हुआ जो गोल यंत्र है वो किस न, किस नदी घाटी से प्राप्त है? वो नर्मदा नदी घाटी से प्राप्त है। ठीक है, तो नर्मदा नदी घाटी के किनारे गढ़ा हुआ गोल यंत्र प्राप्त है। इसके अलावा यहाँ पर कौन कौन सी चीजें मिली हैं? दरियाई घोड़ा मिला है, पशुओं की अश्मीभूत हड्डियां प्राप्त हैं। ठीक है, तो दरियाई घोड़ा भी अगर पूछा जाए तो नर्मदा नदी घाटी बताना है, गोल यंत्र पूछा जाए तब भी आपको नर्मदा नदी घाटी बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, प्रागैतिहासिक कालीन मानव किसके बने औजारों का प्रयोग करता था? जो प्रागैतिहासिक कालीन जो मानव होता था वो किसके बने औजारों का प्रयोग करता था? धातु से बने औजारों का यूज करता था या टेराकोटा से बने औजारों का यूज करता था या पत्थर लकड़ी के हड्डी से बने औजारों का यूज करता था या इनमें से कोई नहीं? तो आपको इसका आंसर देना है कि जो है प्रागैतिहासिक कालीन जो मानव था वो किसके बने औजारों का प्रयोग करता था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो सी है राइट है, यानी कि पत्थर लकड़ी और हड्डी के बने औजारों का यूज प्रागैतिहासिक कालीन मानव करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, पूर्व पाषाण काल का मानव निवास करता था। तो पूर्व पाषाण काल का जो मानव है वो कहाँ पर निवास करता था? तो ये आंसर आपको पता होगा, गुफाओं या कंदराओं में निवास करता था। तो पूर्व पाषाण काल का मानव की बात अगर चले तो आपको ध्यान रखना है गुफाओं और कंदराओं में निवास करता था। ठीक है, तो अभी यहाँ पर जो है बस्तियां बनाकर वो नहीं रहता था। तो पूर्व पाषाण काल का मानव जो था वो कहाँ पर निवास करता था? गुफाओं या कंदराओं में निवास करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत में सर्वप्रथम किस स्थान पर पूर्व पाषाण काल के औजारों की खोज हुई? तो मिर्जापुर में, पल्लवरम में, भीमबेटका में या पहाड़गंज में? तो पल्लवरम में सबसे पहले पूर्व पाषाण काल के औजारों की खोज हुई और ये पल्लवरम कहाँ पड़ता है ये भी ध्यान रखना है, यानी कि मद्रास के समीप पड़ता है। ठीक है, तो मद्रास के समीप पल्लवरम में पूर्व पाषाण काल के औजार की खोज हुई और किसने की थी? ब्रूसफुट नामक विद्वान ने की थी। कब की थी? अठारह में। तो अठारह में ब्रूसफुट नामक विद्वान ने मद्रास के समीप पल्लवरम स्थान पर था, वहां पर पूर्व पाषाण काल के औजारों की खोज हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारतीय प्रागैतिहासिक काल का जनक माना जाता है। तो भारतीय प्रागैतिहासिक काल का जनक किसे माना जाता है, इसको आपको बताना है। ठीक है, तो ऑप्शन हम देख लेते हैं क्या है ऑप्शंस कि जो है कनिंघम हो जाएगा या जगदीश जगदीश गुप्त हो जाएगा या ब्रूसफुट हो जाएगा या मार्शल हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी राइट है। तो भारतीय प्रागैतिहासिक काल का जनक आपको ध्यान रखना है, भा, भारतीय प्रागैतिहासिक काल का जनक जो है ब्रूसफुट को माना जाता है, जिसने जो है औजारों की खोज की थी, यानी कि पूर्व पाषाण काल के औजारों की खोज की थी। कहाँ पर की थी? मद्रास के पल्लावरम जो है जगह पर की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पूर्व पाषाण काल के मानवों को पुकारा जाता था। तो पूर्व पाषाण काल के जो मानव थे उनको क्या बुलाया जाता था? तो क्वार्टिजाइट मैन, विद्वान आदमी, स्कॉलर मैन, ठीक है, कोई नहीं। ठीक है, तो क्वार्टिजाइट मैन होगा या विद्वान आदमी होगा या स्कॉलर मैन होगा या कोई नहीं। तो क्वार्टिजाइट बुलाया जाता था। पूर्व पाषाण काल के जो मानव थे उनको क्या नाम दिया गया था? तो क्वार्टिजाइट नाम दिया गया है। ठीक है, तो क्वार्टिजाइट मैन जो है पूर्व पाषाण काल के मानव को पुकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस काल को संधि काल या संक्रमण काल माना जाता है? तो किस काल को संधि काल या संक्रमण काल माना जाता है? तो ऑप्शन है पूर्व पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल या नव पाषाण काल।
तो याद रखना है कि मध्य पाषाण काल को संधि काल या संक्रमण काल माना जाता है। तो किस काल को संधि काल या संक्रमण काल माना जाता है? तो मध्य पाषाण काल को संधि काल या संक्रमण काल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कलात्मक मृदभांडों का प्रयोग हुआ है। ठीक है, तो कलात्मक मृदभांडों का प्रयोग कब हुआ था? मध्य पाषाण काल में, नवपाषाण काल में और ऐतिहासिक काल में या पूर्व पाषाण काल में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो सी है यहाँ पर राइट होगा। तो कलात्मक मृदभांडों का जो प्रयोग हुआ था वो नवपाषाण काल में हुआ था, यानी कि जो बर्तन थे उस पर जो है चित्रकारी वगैरह होने लगी थी नवपाषाण काल में। तो कलात्मक मृदभांडों का प्रयोग कब हुआ है? तो नवपाषाण काल में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? किस काल को, किस काल में कृषि, मृदभांड, चित्रकला, पशुपालन का विकास हुआ था? तो चित्रकला का तो आपको पता ही कब विकास हुआ था। तो किस काल में कृषि, मृदभांड और चित्रकला और पशुपालन का विकास हुआ था? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो ए है यहाँ पर राइट है, यानी कि नवपाषाण काल में जो है कृषि, मृदभांड और चित्रकला का विकास हुआ था, यानी कि पशुपालन का भी, चित्रकला का भी, मृदभांड का भी और जो है कृषि का भी नवपाषाण काल में विकास हुआ था। तो इस तरीके से यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए राइट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नवपाषाण काल के सर्वाधिक अवशेष पाए गए हैं। तो आपको बताना है जो नवपाषाण काल में जो सर्वाधिक जो अवशेष है वो कहाँ से पाए गए हैं? तो मिर्जापुर से, बेल्लारी से या विल्लस रंगम से या मानिकपुर से। तो सबसे ज़्यादा जो अवशेष मिले हैं वो बेल्लारी से प्राप्त हैं। तो नवपाषाण काल के सर्वाधिक अवशेष कहाँ से प्राप्त हैं? तो बेल्लारी से प्राप्त हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने 21 या 22 क्वेश्चंस किए हैं और आगे के क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब अभी तक ना किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।